हर साल कार्तिक मास के क्रिष्ण पक्ष की त्रोधिसी तिथी को धन्तेरस का पर्व सभी लोग बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं और धन्तेरस के साथ ही पांच दिनों तक चलने वाली दिवाली पर्व की सुरुआत भी हो जाती है धन्तेरस के दिन बाजार से सोना, चांदी, नए बर्तन या कोई नया समान खरीदने की बहुत ही पुरानी प्रमपरा है तो आएए जानते हैं कि 2022 में धन्तेरस कब है इस दिन खरीदारी का सुप मोहुट कब से कब तक रहेगा और धन्तेरस के दिन जो हम जाडू खरीदते हैं उन्हें जाडू किस प्रकार से खरीदनी चाहिए, कौन सी जाडू खरीदनी चाहिए, कितनी संख्या में हमें जाडू खरीदनी चाहिए, जाडू खरीदने के बाद आपको जाडू का क्या करना है, कैसे पूजा करनी है, या कुछ लोग जाडू तो खरीद कर ले आते हैं, पर कुछ गलतियां जाने अंजाने में कर देते हैं आप ये सोच कर जाड़ो घर ले आते हैं कि घर में बरकत होगी मालक्षमी की आगमन होगी पर जानकारी के अभाव में हम जाड़ो के साथ साथ कुछ दुरभागे को भी घर लाते हैं क्या है जाडू खरीदने का सही तरीका और इसके बाद आपको जाडू का क्या करना है यह सभी बाते में आपको एक एक करके विस्तार से बताऊंगे तो आप हमारे साथ बने रहें पर इससे पहले मैं मन्जु कुमार आप सभी को अपने यूटूब चैनल सीख परिवार पर दिल से स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप सब तो ये बताने के लिए कॉमेंट बॉक्स में जैब भोलेनात जरूर लिखेगा दोस्तों साल 2022 में त्रोधसी तिथी प्रारंब होगी 22 अक्टूबर सनीवार साम 6 बच कर 2 मिनट से जिसकी समापती होगी 23 अक्टूबर रवीवार साम 6 बच कर 3 मिनट पर कई बार जब तिथियां दो दीन की होती है तब तेवहार भी लोग दो दीन मनाते हैं तो इस बार कुछ लोग 22 अक्टूबर को धन तेरस का तेवहार मनाएंगे तो कुछ लोग 23 अक्टूबर को भी धन तेरस का तेवहार मनाएंगे पर माननेताओं के अनुसार हमें कोई भी तेवार उद्यातिती से मनाना चाहिए तो नियम से इस बार 23 अक्टूबर को ही धन्तेरस का पर्व मनाया जाएगा और उसी दिन मनाना सही रहेगा धन्तेरस की पूजा प्रदोस काल में होती है पूजन का सुब महुर्थ 23 अक्टूबर रवीवार साम 5 बजकर 44 मिनट से साम 6 बजकर 5 मिनट तक रहेगा सुब महुर्थ की कूल अधी 21 मिनट है प्रदोस काल साम 5 बजकर 44 मिनट से रात 8 बजकर 16 मिनट तक है ब्रिशब काल साम 6 बजकर 58 मिनट से रात 8 बजकर 54 मिनट तक है दोस्तो मतश्य पुरान में ज़ाडू को मा लक्षमी का प्रतीक माना गया है और ब्रहत सनहिता में ज़ाडू को शुक शान्ती बढ़ाने का और दरित्रता हठाने वाली माना जाता है तो माननेता या है कि धन 13 के दिन अगर घर में नई ज़ाडू लगाई जाए तो आपके घर में चोतरफा धन आती है आपके धन में अपार ब्रिधी होती है और आपके घर से अनावश्यक धन की खर्च भी कम हो जाती है आपकी सभी प्रकार की आर्थिक परिशानिया दूर हो जाती है तो धन 13 के दिन जब आप जाडू खरीदते हैं तो आपको सबसे पहले कुछ बातों का ध्यान रखना होगा जैसे कि धन 13 के दिन लोग कई तरह के जाडू खरीद कर लाते हैं मैं आपको बता दूँ कि आप सिरिप सीको वाले जाडू ही खरीद कर लाईएगा जो नारियल के डाली से बनता है या फिर फूल जाड़ो भी खरीद कर ला सकते हैं जाड़ो जितना घना होगा उतना ही आपके घर में धन शुक समरिधी की ब्रिधी होगी भूल कर भी प्लास्टिक की जाड़ो नहीं खरीदिएगा धन तेरस के दिन अगर आप प्लास्टिक का जाड़ो खरीद कर घर लाते हैं धन तेरस के दिन तो जाड़ो के साथ साथ आप अपने घरो में बहुत सारी परिशानिया को ले आते हैं अगली बात ये भी ध्यान रखिएगा कि जाड़ो किसी के तूटी नहो पतली नहो साथ जाड़ो ही आपको बाजार से खरीद कर घर लानी चाहिए अब सवाल है कि जो हम पहले से जाड़ो इस्तमाल कर रहे हैं उसे कब हटाएं घर से तो आप पुरानी जाड़ो धन तेरस के दिन सुर्योदय से पहले हटा दे ऐसी जगा पुरानी जाड़ो रखे जहां पैर वेगेरा ना लगे जाड़ो पर पैर लगना असुब माना जाता है मानता है कि जाड़ो पर पैर लगने से मालच्मी रुष्ट हो जाती हैं तो आप इस बात का ध्यान रखेगा अब बात करते हैं कि कितनी जाडू खरीदनी चाहिए तो हमें तीन जाडू खरीदनी चाहिए धन 13 के दिन एक जाडू का दान आप मंदिर में करें जब आप मंदिर में जाडू दान करते हैं तो आपकी कोशिस होनी चाहिए कि कोई भी वेक्ति आपको जारू दान करते हुए ना देखे और ना ही टोके आप मंदिर के गेट पर या अंदर की और रख दे या बाहर गेट पर भी आप रख सकते हैं पर जारू अगर थोड़ा सा एक दो बार आप वहां लगा दीजेगा मंदिर के प्रांगन में या गेट पर तो बहुत ही अच्छा माना जाता है जारू लगाते समय आप मालक्ष्मी को प्रणाम कर लें और उसकी बाद पीछे मुड़ कर ना देखे सीधे अपने घर आ जाएं धन्तेरस के दिन मंदिर के अलावा जारू का दान आपको किसी भी वेक्ति को नहीं करना चाहिए अपनी पुरानी जारू जो आपने घर से बाहर किया है उसे भी किसी वेक्ति को इस्तमाल नहीं करने दे ऐसा करने से आपके घर में आर्थिक परेशानिया बढ़ सकती है उसे ऐसी जगह रखे ताकि कोई भी आदमी उसे यूज न कर सके धनतेरस के दिन जो नई जारू आप खरीद कर लाएंगे उसकी वीधिवत पूजा करेंगे आप सबसे पहले जारू को मंदिर के पास रखे फिर कच्चा सुथ साथ बार लपेट कर तीन गाठ लगा दे फिर धूप दीप से पूजा करने चाहिए उसके बाद मा लक्ष्मी का ध्यान करते हुए उन्हें प्रणाम करने चाहिए प्रातना करने चाहिए कि मा लक्ष्मी जी आप हमारे घर में आगमन कीजिए इस बात का आशिरवात आप हमें दीजिये की आज जो जाडू हम खरीद कर लाएं हैं और जो जाडू हम मंदिर में दान किये हैं उस दान का पुर्ण फल हमें और हमारे पूरे परिवार को प्राप्त हो घर में वैभव, धन और चारो तरफ से खुशियां आएं किसी की भी बुरी नजर हमारे घर परिवार में न लगे हमारे परिवार को हर सदस के रोजी रोटी में बरकत हो घर का हर सदस स्वस्तेवं खुश रहे इस कामना के साथ आप जाडू को प्रणाम कर सबसे पहले उस जा जाडू आप पूजन करने के थोड़ी देर बाद लगाईएगा तुरं जाडू पूजन के बाद जाडू नहीं लगाते हैं सास्तरों के अनुसार धन 13 के दिन नहीं जाडू से घर में जाडू लगाना बहुत अधिक सुब माना जाता है कहते हैं आपके घर में धन, शुक, खुशियां चारो दिसा से आती है, पूरे साल आप और आपका घर परिवार हर संकट से बचा रहता है, धन में बरकत होती है, तो आप भी ऐसा कीजिएगा, जारो बहुत ही पवित्र माना जाता है, जारो में पैर नहीं लगाना चाहिए, लांगना भी नहीं चाहिए, जारो को हमेशा छुपा कर घर में रखना चाहिए, जहां किसी की भी नजर न पड़े, चाहे वो घर वाले हों या बाहर वाले हों, जारो कभी भी खड़ा भी हमें नहीं रखनी चाहिए, हमेशा जारो को लेटा कर रखना चाहिए, बड़े घर में जादा जारो का इस्तमाल होता है, तो दिवाली के पहले भी हमें जाडू खरीदना पड़ सकता है तो आप हमेशा जाडू कृष्ण पक्ष में ही खर दें या कडेवार जैसे मंगलवार, शनिवार या रवीवार को भी जाडू खरीदना सुब माना जाता है और पुरानी जाडू घर से निकालने का सबसे अच्छा दिन अमावश्या का होता है या सनिवार के दिन, या सुर्ज गरहन, या चंदर गरहन के दिन भी आप जाडू घर से निकाल सकते हैं कई बार लोग तूटी जाडू से जाडू लगाते हैं पर आप ये गलती नहीं कीजीगा ऐसा करने से आपको पता भी नहीं है और आप बहुत सारे प्रॉब्लम में फस सकते हैं जाडो को जलाना भी हमें नहीं चाहिए जाडो को कभी भी नदी नाले में भी नहीं फेकना चाहिए एक और बात आप ध्यान रखेगा कि जाडो को कभी भी गुरुवार या शुकरवार को घर से नहीं निकालना चाहिए कारण गुरुवार और शुकरवार मालक्षमी का दीन ह होता है सबसे लाश्ट में और सबसे जरूरी बात में आपको बता दूं कि आप घर में जब भी जाड़ु खरिद कर लाईएगा तो साथ में कुछ भी मीठा जरूर लाईएगा कुछ नहीं तो मिस्री चीनी बतासा भी आप ला सकते हैं उसका भोग मालक्षमी को चढ़ाईएगा धनतीरस का दीन हो तो मालक्षमी के साथ कुबेर देओ और धनवंती भगवान को भी चढ़ाईएगा और इसे प्रातना किजिएगा कि मेरे घर में शुक शान्ती बने रहे बरकत हो सुभ शक्तियों का वास हो उसके बाद आप प्रशाड अपने पूरे घर में बाट दीजिएगा वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाईक करके चैनल को सस्क्राइब करना नहीं भ भूलिएगा धन्यवाद